नमस्कार, तो आज हम बात करने वाले हैं अंडर 17 एशियन कप और अंडर 20 एशियन कप के लिए पॉट्स जो आ चुके हैं कि क्वालिफायर्स में हम किन टाइप के ग्रुप्स में जा सकते हैं, ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है अभी। तो हम पॉट्स के बारे में थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पर कुछ चीज़ें समझ सकते हैं आपकी। अंडर 17 में हम पॉट वन में गए, मतलब कि हम एक बहुत अच्छी टीम है पॉट वन में जाना, और वहीं पर अंडर 20 में हम पॉट थ्री में जाते हैं। तो यहाँ पर आप डिफरेंस देख सकते हैं कि अंडर 17 लेवल पे हम कितने सही हैं और अंडर 20 लेवल पे हम थोड़ा नीचे जा चुके हैं। तो इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि भाई अंडर 17 के बाद बिल्कुल धम्म से हम जमीन पे आके गिर रहे हैं, और अंडर 23 में भी सेम हाल है हमारे। तो हम थोड़ा सा पॉट के बारे में डिस्कस करते हैं और ये समझेंगे कि क्या किस तरह के मैचेस हो सकते हैं, मतलब एक प्रेडिक्शन आप भी लगा सकते हैं। बाकी जून में जो है वो मेन ग्रुप्स जो है मे भी हमको पता चल पाएंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं अंडर 17 Asian Cup qualifiers के पॉट्स के तरफ। तो देखिए, अगर हम पॉट वन में जाते हैं तो हम सोचिए हमारे indianfootballteam किन टीम्स के साथ वहां पर है, Japan, South Korea, Uzbekistan, Iran, Australia, इन टीम्स के साथ जो दिग्गज कंट्रीज है हमारी एशिया की। Then Malaysia, Thailand, Tajikistan और चाइना भी हमारे साथ पॉट वन में। तो जो सबसे टफेस्ट टीम्स है वो हमारी पॉट में। उसके बाद पॉट टू में आप एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि देखिए बांग्लादेश वहां पर है, तो बांग्लादेश भी ग्रो कर रहा है। इससे आप समझ सकते हैं कि इंडिया जा रहा है ऊपर, इंडिया पॉट वन में, तो पॉट टू में बांग्लादेश भी अवेलेबल है। वो ऐसा नहीं कि पॉट फोर में पॉट थ्री में बैठे, लेकिन आपको नेपाल पॉट फोर में नजर आएगी, भूटान आपको पॉट फोर में नजर आएगी। तो इस तरह की कुछ चीजें भी आपको दिख सकती है। लेकिन अगर हम यहाँ पर एक बात करते हैं कि किस टाइप की टीम्स अगर हमारे खिलाफ खेलें, तो देखिए पॉट टू से अगर आप बोलेंगे तो सबसे टफ टीम वहां पर वियतनाम है, क्योंकि लास्ट अंडर 17 एशियन कप में हमने वियतनाम के अगेंस्ट खेला था और आपने देखा था हमारी टीम और उनके अगेंस्ट मैच में क्या रिजल्ट निकला था। तो वियतनाम इस पॉट टू में सबसे टफ टीम है। तो हमारी यही होप होगी कि वियतनाम हमको क्वालिफायर्स में ना मिले, ताकि हम हमको क्वालिफायर्स थोड़ा इजी पड़े। बाकी ये सोचना बहुत बेकार चीज़ है कि इजी टीम आए तो हम इजीली आगे निकल जाएं। टफ टीम आना चाहिए और हम आगे निकलना चाहिए, तो दम की बात है, तो होता है कि हाँ हम कुछ कर रहे हैं। अब लेकिन हमारी मेंटेलिटी ऐसी बना दी गई है कि हम सोचते हैं कि ईजी टीम आ जाए, ईजी टीम आ जाए तो हम ईजिली आगे निकल जाएंगे। तो ये एक तो मेंटेलिटी है ना, ऊपर से हमारी सड़ा दी गई है, तो उसके बारे में तो मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ। फिर पॉट थ्री की बात करें तो देखिए पॉट थ्री में तो सभी टीम्स के अगेंस्ट हम बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। Same goes to pot four और पॉट फाइव। तो अभी अंडर 17 में भी अगर मैं ये बोलूंगा, जिसमें हम रेगुलरली अभी एशियन कप के लिए क्वालिफाई कर रहे हैं, उसमें मैं ये बोलूंगा कि शायद हम कर पाएंगे क्वालिफाई, तो ये बहुत शर्म की बात है, ये बहुत ही शर्म की बात है। और देखिए हमारी जो टीम है जून से कैंप चालू करने वाली है और मे बी सितंबर अक्टूबर के टाइम में जो क्वालिफायर्स आएंगे, तो आप सोचिए दो तीन महीने की प्रैक्टिस पर हम जाने वाले हैं। तो अगर क्वालिफाई नहीं हो पाए इन केस, तो आप ये मत बोलिएगा कि प्लेयर्स खराब है या कोच खराब है। आप सिंपली मैं बोलूँगा कि टीम तैयार कब हुई है। क्वालिफायर्स को दो महीने पहले टीम तैयार हो रही है। आप कितनी एक्सपेक्टेशन रखेंगे दो महीने पहले? क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता दूँ कि इसमें भी कई ऐसी टीम्स है जो ऑलरेडी अपनी टीम बना के रखी हुई है और वो ऑलरेडी ट्रेनिंग भी वो मैचेस खेल रहे हैं। ऐसी टीम्स भी है इसमें। लेकिन हाँ अभी रेगुलर जो हम क्वालिफाई कर रहे हैं अंडर सेवनटीन के लिए, उस हिसाब से सोचूं तो क्वालिफाई हमको करना ही चाहिए अंडर सेवनटीन Asian Cup के लिए। फिर अंडर सेवनटीन के बाद हम अंडर ट्वेंटी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले ये देखिए, कुछ कंट्रीज ने कुछ टाइम पहले यूथ डेवलपमेंट पे फोकस करना चालू किया था। आज वो कंट्री कितने आगे निकल चुकी है। सबसे पहले देखिए पॉट वन में फर्स्ट नंबर पे आपको उज्बेकिस्तान नजर आएगी और इसी पॉट में आप देखिए आपको वियतनाम भी नजर आएगी और इंडोनेशिया भी नजर आएगी। और आप देख सकते हैं कि ये कंट्रीज यूथ लेवल पे कितना अच्छा कर रही है। और सेकंड पॉट में भी अगर आप जाते हैं वहां पर भी आप देख सकते हैं किर्गिस्तान आपको दिख रही है, थाईलैंड आपको दिख रही है और इवन आप ये भी देखिएगा कि मंगोलिया और यमन जैसी कंट्रीज भी पॉट टू में जा चुकी है। और पॉट थ्री में भी आप एक आश्चर्यजनक चीज देखेंगे कि बांग्लादेश भी हमसे ऊपर है। आप देखिए बांग्लादेश हमसे ऊपर है, Malaysia is above than us. तो यहां पर आप एक छोटा सा डिफरेंस देख सकते हैं कि अंडर सेवनटीन लेवल में हम पॉट वन में कंपीट कर रहे हैं, लेकिन अंडर ट्वेंटी में हम धीरे धीरे नीचे जा रहे हैं और सेम कहानी अंडर ट्वेंटी थ्री लेवल की भी है। अब देखिए थोड़ा सा अगर हमें ग्रुप प्रेडिक्शन लगाएं तो पॉट वन की सारी टीम्स india के लिए बहुत टफ पड़ने वाली है। इवन मतलब उनके अगेंस्ट जीतना will be tough अगर हम एक अच्छी प्रिपरेशन नहीं करते हैं तो। और इनके अगेंस्ट दो महीने की प्रिपरेशन या तीन महीने की प्रिपरेशन मुझे नहीं लगता है अंडर ट्वेंटी लेवल पे ज़्यादा सही हो पाएगी, क्योंकि इन कंट्रीज की अंडर ट्वेंटी की टीम पहले से ही बन चुकी होती है और उनकी प्रिपरेशन भी चालू हो चुकी है। तो इनके अगेंस्ट थोड़ा हमको टफ पड़ेगा बिकॉज इनकी जो प्रिपरेशन है वो बहुत ज्यादा बेटर है। पॉट टू कंट्रीज की बात करें तो इसमें कुछ कंट्रीज है जिनके अगेंस्ट india काफी अच्छा परफॉर्म कर सकती है, लेकिन कुछ कंट्रीज ऐसी है जो इक्वली टफ फाइट देगी पॉट वन कंट्रीज की तरह। देन पॉट फोर कंट्रीज ऐसी कंट्रीज है जिनमें कुछ कंट्रीज हमको टफ फाइट दे सकती है, बट कुछ कंट्रीज को हम बहुत अच्छे से हरा सकते हैं। और जो पॉइंट फाइव कंट्रीज है उनकी तो हमसे भी बुरी हालत है कई कंट्रीज की, तो उन कंट्रीज के अगेंस्ट तो हमको मस्ट जीतना ही चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास अगर आगे निकलने के लिए अगर आप सोचते हैं तो पॉट वन की कंट्रीज के बारे में तो ज्यादा डिस्कस करने का मतलब नहीं है, लेकिन अगर हम पॉट वन कंट्रीज के अगेंस्ट ड्रॉ भी निकाल लेते हैं it will be a big big मतलब बिग रिजल्ट रहेगा। लेकिन लास्ट टाइम में आपने देखा था पॉट वन कंट्रीज जैसे ऑस्ट्रेलिया हमारे पास आई थी तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट अच्छा रिजल्ट हम नहीं निकाल पाए थे। और हमको आगे क्वालिफाई करना है तो हमको एटलीस्ट छह पॉइंट तो चाहिए ही चाहिए होंगे, जिसमें कि गोल डिफरेंस भी हमारा सही होना चाहिए। तो वो तो हम तभी प्रेडिक्ट कर पाएंगे जब हमारे पास जून में प्रॉपर एक ग्रुप हमको मिल जाएगा, तब हम थोड़ा सा प्रेडिक्शन लगा पाएंगे कि क्या हम उन टीम के अगेंस्ट जीत पाएंगे या ड्रॉ कर पाएंगे। तो अगर हम ये भी सोचें कि पॉट फोर और पॉट फाइव कंट्रीज के अगेंस्ट हम विन करें तो भी हमारे पास छह पॉइंट हो जाते हैं, और पॉट टू कंट्री के अगेंस्ट अगर हम ड्रॉ करें और पॉट वन कंट्री के अगेंस्ट जो भी रिजल्ट आता है तो भी स्टिल हमारे पास एक बेटर चांस है कि हम दो हज़ार छह के बाद पहली बार क्वालिफाई कर पाए। अब देखिए अंडर सेवनटीन की बात करें तो सोलह टीम्स जो है अंडर सेवनटीन Asian Cup खेलेगी। तो आई होप कि उन सोलह टीम से हमारी टीम जाए बिकॉज़ अगर हमको कुछ, हमारे फैंस को कुछ दिखाना है न्यू football प्लेयर्स को एनकरेज करना है तो अंडर सेवनटीन में तो हमको क्वालिफाई करना ही पड़ेगा बिकॉज़ अभी लास्ट टू एडिशंस में हमने क्वालिफाई करके दिखाया है। तो इसमें तो करना पड़ेगा और एक में तो हमने ऑलमोस्ट आपको पता है कि क्वार्टर फाइनल खेला था। और अंडर ट्वेंटी में आप देखिए कि दस जो ग्रुप है, उनके विन, उनके जो विनर्स रहेंगे, वो क्वालिफाई करने वाले हैं और पाँच बेस्ट रनर अप क्वालिफाई करने वाले हैं। तो अंडर ट्वेंटी में काफ़ी बड़ा स्ट्रगलिंग आपको देखने को मिल सकता है। It will be tough for them because physically थोड़ा सा मार खाते हैं। देन अपोनेंट्स जो आने वाले हैं, अगर आप बोलेंगे तो कई कंट्रीज़ में तो अठारह उन्नीस साल की उम्र में कई जो प्लेयर्स है वो इतने डेवलप्ड हो जाते हैं बाहर की कंट्रीज़ के कि क्या ही बता मतलब फिजिकली बोल रहा हूँ टेक्निकली बोल रहा हूँ टैक्टिकली बोल रहा हूँ, इसमें बोल रहा हूँ। तो ये चीज़ें जहाँ पे हम कहीं ना कहीं मार खाते हैं। और हमारे प्लेयर्स तो बेंच पे बैठे होंगे अभी, कई प्लेयर्स ने तो कुछ खेला ही नहीं होगा। ऐसा ऐसा सीन है। तो बहुत अंडर ट्वेंटी में तो स्ट्रगलिंग जा सकता है अंडर सेवनटीन में मैं कह सकता हूँ कि स्टिल वी हैव होप कि हम क्वालिफाई कर सकते हैं। ये सीन है और अंडर ट्वेंटी थ्री का तो बाद में आएगा, उसकी बात हम बाद में करेंगे। तो इस तरीके से जो अंडर सेवनटीन और अंडर ट्वेंटी के पॉइंट्स आए हैं और आपकी क्या होप अभी है कि हम क्या कर सकते हैं, किस तरह का ग्रुप आप देख रहे हैं? मैंने तो आपको बताया इजी ग्रुप अगर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इजी से मिल जाए तो आप भी वही सेम जो है ना छोटी मानसिकता में जा चुके हैं जो कि हमारी football को ग्रो नहीं करने वाला, ठीक है? तो आप तो अभी ऐसा सोचिएगा, जो टीम आए आए, हमारी प्रिपरेशन है तो हम क्वालिफाई कर सकते हैं, और नहीं है तो क्वालिफाई करने की सोच रखना ही सबसे बड़ी मूर्खता होगी। अंडर 17 में मैं भी कह सकता हूँ कि हमने अभी अंडर 17 का टूर्नामेंट वगैरह खेला है और अभी हम कैंप करेंगे और यूथ लेवल में उतना कॉम्पिटिटिव football नहीं मिलता है अभी अपने को, ठीक है? तो उसमें क्वालिफाई करने की उम्मीद रख सकते हैं। अंडर ट्वेंटी में तो मुझे उतनी आ, नहीं है, उतनी होप्स कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बिकॉज आपको उसका रीज़न पता होगा। तो बाकी अगर क्वालिफाई करते हैं तो it will be very good, क्योंकि 2006 में हमने लास्ट अंडर ट्वेंटी Asian cup खेला है, उसके बाद से बिल्कुल सफाचट मैदान है। तो अगर हम क्वालिफाई करते हैं तो हमारे प्लेयर्स के लिए एक बहुत बढ़िया मोटिवेशन होगी, हमारे indianfootballfans के लिए बहुत बढ़िया मोटिवेशन होगी। तो देखते हैं क्या कर पाते हैं नहीं। बाकी अभी तो जो है वो ग्रुप्स भी अभी अनाउंस नहीं हुए हैं, जून में हम वेट करेंगे किस तरह के ग्रुप हमको मिलते हैं, उसके बाद और थोड़ी क्लियरिटी आ जाएगी कि क्या हम कर पाएंगे या नहीं। तो बाकी आपके क्या थॉट्स है पॉट्स को देखकर आपको क्या लगता है, अभी आपको indianfootball कितने पानी में, कितना पानी के ऊपर नजर आ रहा है, आप उसके ऊपर थॉट्स अपने जरूर रखिएगा और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।